असलाम लेकूम डेर स्टूडेंट्स हाउ और यू पहले हमने माईरिंग इंस्टूमेंट पड़े जिसमें हमने किसी अबजेट की लेंग्ट किसी अबजेट की विर्थ या क्रॉस सेक्षन एरिया या डायमेटर वगरा हमने कैलकुलेट किया था तो आज हम क्या करेंगे स्क्रिव गेज के जरीए क्या करेंगे मीन पहले हमने मीटर रूल के बारे में पड़ा है वरनिया कैलिपर के बारे में पड़ा है उनके लीस काउंट वगरा देखे थे आज हम देखेंगे स्क्रिव गेज के बारे में कि स्क्रिव गेज हमारे पास क्य तो screw gauge जो है हमारे पास यह वन्य कैलिपर से more accurate है वन्य कैलिपर से भी more accurate है screw gauge है क्या screw gauge is an instrument that is used to measure small length with greater accuracy greater accuracy के साथ small length किसी भी चीज़ की मालुम करने के लिए with greater accuracy than a one-year कैलिपर वन्य कैलिपर से ज्यादा accuracy के साथ किसी भी चीज़ की small length को measure करने के लिए इस्तमौल किया जाता है it is also called micrometer screw gauge इसको micrometer screw gauge भी कहते हैं micrometer smallest substance की length को मालुम करने के लिए इसको हम क्या करेंगे utilize करेंगे यहाँ सामने हमारे पास एक simple इसकी diagram बनी हुई है यह हमारे पास U-shaped metal frame है क्या हमारे पास इसकी जो metal frame होगी वो क्या होगी U-shaped mean अगर इसकी construction में हम जाएं तो U-shaped क्या है हमारे पास metal frame है यह U-shaped metal frame और उसके अंदर जो हमारे पास यह एक metal का बनावा होगा इसे हम कहते हैं stud क्या बोलते हैं stud और यह हमारे पास है हमारे पास spindle जो क्या करता है move करता है forward and backward direction में यह क्या करता है move करता है stud हमारे पास क्या होता है fix होता है जो spindle है यह क्या करता है move करता है forward and backward direction में कब जब हम क्या करेंगे यह हमारे पास ratchet है इसको clockwise या anti-clockwise हम क्या करते है रोटेट करते हैं clockwise या anti-clockwise इसको रोटेट करने से जो spindle है यह forward or backward direction में क्या करेगा move करेगा अगर हमारे पास यह substance है इसको मालूम करने के लिए इसमें हम क्या करेंगे इसको fix करेंगे fix करने के बाद fix कब होगा जब यह spindle क्या करेगा move करेगा अब उसके बाद यह हमारे पास क्या है lock है mean किसी चीज की length को मालूम करने के लिए हम उसको उसके अंदर fix करने के बाद lock लगा देंगे अब lock से यह होता है कि वह चीज गिरती नहीं है सही दरीके से हम उसकी क्या कर सकते हैं measurement कर सकते हैं और यह हमारे पास का main scale reading इसको index line बोलते हैं इसके उपर numbering होती है 0,1,2,3,4,5 इस तरह से ठीक है और यह हमारे पास circular scale है वर्निय कैली पर में था हमारे पास movable job ठीक है यहां हमारे पास का है circular scale है जिसके उपर reading होती है 0 से लेकर 100 तक और इसको हम क्या कहते हैं hollow cylinder होता है जिसके अंदर यह क्या होती है index line होती है अब यह just like as a, यहां पर देखें, यह हमारे पास है यह इसका circular scale होगा, यह इसकी index line होगी index line के उपर, जिससे हम main scale कहते है उसके उपर reading होती है और इसके circular scale के उपर भी क्या होती है? reading होती है और यह हमारे पास metal frame है, index line, यह hollow cylinder हो गया और यह जो हमारे पास है, इसका portion, इसको हम कहते है थिंबल, क्या बोलते हैं? थिंबल, और यह हमारे पास क्या है? रैचिट, अब रैचिट, जब clockwise रोटेट करते हैं, तो स्टर्ड और spindle के दर्मियान का जो gap होता है, वो कम होता है, कम होता जाता है, mean, stud अपनी जगा पर fix है, spinal forward direction में क्या करेगा move करेगा और जब आप उसको anti-clockwise rotate करेंगे then ये क्या करेगा anti-clockwise में जो gap होता है वो ज़्यादा होता जाएगा अब इसमें हम बात करते हैं कि index line के उपर एक line से लेकर दूसरी line जिसे हम threads कहते हैं क्या बोलते हैं? threads इन threads के दर्मियान का जो distance होता है वो होता है 1 mm कितना? 1 mm जिसे आप कहते हैं pitch of a screw gauge screw gauge की pitch smallest जो मारे पास reading है इसमें एक line से दूसरी line तक ये कब होता है? जब circular scale 0 से लेकर 100 divisions 0 से 100 divisions complete करता है तो index line के उपर एक line show होती है एक line show mean एक line जो है वो 1 mm एक line से लेकर दूसरी line तक वो जो circular scale जो हमारे पास ये move करेगा तो इसके उपर 1 mm का distance show हो जाएगा तो इसका अगर आप lease count calculate करें तो lease count में हमारे पास ये है कि pitch of a screw gauge screw gauge की pitch की पिच कितनी है? ठीक है? और number of devians on circular scale c.s मैंने लिखाया in short तो इसे circular scale पड़े है तो pitch of screw gauge number of devians on circular scale तो pitch अभी हमने discuss किया है कि 1 mm का होगा हमारे पास और number of circular scale devians जो है हमारे पास वो कितने है? 100 तो 1 mm divided by 100 तो ये हैगा 0 0.01 mm ये हमारे पास इसका पतलब है ये 0.01 mm जो है ये mm में screw gauge का क्या होगा? least count होगा small s reading that can be taken by using a screw gauge 0.01 mm इसको cm भी लिखेंगे तो एक point forward direction में हाड़े हैं हमारे पास 0.001 cm mean क्यासे? जैसे 0.01 mm है मिली है मैं पता है 0.01 mm 10 to raise पर minus 3 meter होता है minus 3 को मैंने 2 करना चाहते है सेंटी में इसका मतलब है 0.01 minus 10 to raise पर minus 1 जो है हम नीचे ले आते हैं 10 to raise पर plus 1 हो गया 10 to raise पर minus 2 meter इस पर divide करें 0.001 10 to raise पर minus 2 जो है वो cm हो साथ में मीटर ये convert हो गया है इसको हमने convert कर लिया cm में अब हम देखते हैं इसमें error चेक करते हैं सक्रीव गेज के अंदर जैसे हमने वन्या कैलिबर में डिसकस किया था कि पहले instrument को चेक किया जाता है कि उसमें किसी किसाब की कोई mistake तो नहीं है आया को वो value सही बताता है या value काम बताता है या value ज़्यादा बताता है तो 0 error 0 0 error वो mistake होती है हमारे पास फ़र उसके हम correction करते होते है correction कैसे करते हैं कि पहले हम before mirroring आप क्या करेंगे दोनों उसके जो हमारे पास stud और spindle है उन दोनों के gap को खतम करेंगे 0 of circular scale concise with the index line then 0 error is 0 अब कैसे circular scale का 0 और index line का 0 जब ratchet को clockwise rotate करेंगे तो ये gap खतम हो जाएगा इन दोनों का gap भी खतम होना चाहिए और circular scale और index line का 0 भी आपस में क्या होने चाहिए एकी line में होने चाहिए यहाँ पर मैंने शोग किया हुआ है ये 0 index line है ये 0 circular scale है ये दोनों एक दुसरे की एकी line में हो और stud or spindle के दरम्यान gap भी ना हो तो इसका मतलब है 0 error क्या है 0 है किसमें screw gauge के अंदर mean वो screw gauge बिल्कुल ठीक है और वो सही सही क्या करेगा measurement करेगा अब 0 error positive काब होगा mean अगर वो screw gauge value ज्यादा वताता है तो इसका मतलब है उसके अंदर positive error है 0 error will be positive if 0 of circular scale is behind the index line ये index line ये हमारे पास circular scale की reading अब index line से behind पीछे रह जाता है और gap भी खतम हो जाता है stud और spindle के दरम्यान gap भी खतम हो गया लेकिन index line की 0 और circular scale की 0 भी कौन साइड्स नहीं की मतलब वो पीछे रह गया circular scale पीछे रह गया behind रह गया तो इसका मतलब है इसके अंदर क्या होगा positive error calculate कैसे करेंगे जितने devian वो पीछे रह गया है उतने devians को least count के साथ क्या करेंगे multiply करेंगे जो value आएगी असल value में से जाके minus कर लेंगे minus क्यों करेंगे कि value ज्यादा बताता है जब ज्यादा बताता है कितनी ज्यादा बताता है वो हमने calculate किया हुआ होगा last value rating में से जाके उसको subtract कर लेंगे zero error negative का अब होगा zero error will be negative if zero of circular scale has crossed to the index line इसमें behind था positive में negative में क्या होगा cross कर जाएगा zero से तो यहाँ पर लेकिन ये index line की zero है ये circular scale की zero circular scale की zero cross कर गई है index line को तो इसमें error क्या होगा negative का मतलब है वो value कम बताएगा अब calculate इसको कैसे करेंगे जितने devian index line से वो cross कर गए है उतने devians को screw gauge के least count के साथ multiply करके जो actual value आएगी हमारे पास उसमें हम उसको add कर देंगे negative value हमेशा add की जाती है और जो positive value होती है उसको असल value में से इसको क्या करते है subtract करते है mean ये correction होती है क्या होती है correction होती है इंशाल्ला next lecture में हम next topic बिसक्स करेंगे आला आपिस क्या कृच्स चाहब पिसपी फिस चेट